नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, रूस और तुर्की दोनों देशों को देखकर आपको लगता होगा कि इनके रिश्ते हाल ही में बहुत अच्छे हुए हैं। आ, मतलब कि तुर्की एक नेटो का मेंबर होते हुए भी और पश्चिमी ब्लॉक का यानी कि वेस्टर्न कंट्रीज़ के करीब होते हुए भी अब रूसी हथियार खरीद रहा है, जैसे कि उसने S four hundred air defence system भी खरीदा, जिसमें उसने अमेरिका की चेतावनी को भी नज़रअंदाज कर दिया। लेकिन सिर्फ इस चीज़ के अलावा बाकी और सारी चीज़ों में ये दोनों देश एक दूसरे के धुर विरोधी हैं। जैसे कि फ़िलहाल दोनों देश अलग-अलग युद्ध लड़ रहे हैं, सीरिया में और लीबिया में, लेकिन दोनों ही जगह दोनों देश एक दूसरे की जमकर काट कर रहे हैं। यहाँ तक कि सीरिया में तो बहुत सारे सैनिक भी मार दिए थे रूस ने तुर्की के। लेकिन इस समय जो एक्टिव युद्ध इस समय पूरी दुनिया में कहीं लड़ा जा रहा है वो है लीबिया में। और ये युद्ध ऐसा है कि इसे आप खिचड़ी युद्ध भी कह सकते हैं। कैसे कि इसमें अगर और मामलों में देखा जाए तो फ्रांस और रूस धुर विरोधी हैं, लेकिन ये दोनों देश मिस्र के साथ मिलकर, इजिप्ट के साथ मिलकर तुर्की के खिलाफ लड़ रहे हैं। जी हाँ, क्योंकि ये हफ्तार की सेना, एक तरफ हफ्तार की सेना है वहाँ पर, दूसरी तरफ यूनाइटेड नेशन की समर्थित सरकार है। दोनों एक दूसरे के खिलाफ गृह युद्ध में भिड़े हुए हैं। और जो हफ्तार की सेना है उसे समर्थन दे रहा है फ्रांस, रूस और इजिप्ट। दूसरी तरफ जो यूएन समर्थित सरकार है उसे समर्थन एक तरीके से मिल रहा है तुर्की से। और ये युद्ध लंबा होता जा रहा था दिन प्रतिदिन, क्योंकि जितने ज़्यादा दिन इसे बीत रहे हैं युद्ध को, जितने ज़्यादा दिन ये आगे बढ़ रहा है, उतने ही ज़्यादा देश इसमें शामिल होते जा रहे हैं, जिससे कि ये युद्ध और ज़्यादा खतरनाक, घातक और लंबा होता जा रहा है और साथ ही खर्चीला भी। रूस को भी इस चीज़ का पता है। रूस के यहाँ पर पहले से ही, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से उसकी हालत ख़राब है, तेल उसका इस समय कोई खरीद नहीं रहा है, तो उसे भी जल्द से जल्द ये युद्ध ख़त्म करना है। और तुर्की भी पूरी अपनी तरफ से पूरा जोर लगा रहा है, तो यानी कि तुर्की एक मेजर प्लेयर है। अगर तुर्की गया तो यूएन समर्थित सरकार भी गई और फिर हफ्तार की सेना की सरकार आ जाएगी और रूस ये युद्ध जीत जाएगा और उसका इन्फ्लुएंस हमेशा के लिए लीबिया में बना रहेगा। तो इसके लिए युद्ध जीतने के लिए वो उसे तुर्की की सेना को एक तरीके से डोमिनेट करना था। और तुर्की के पास इस समय अपनी जो वायुसेना है उससे समर्थन दे रहा है वो यूनाइटेड नेशन की समर्थित सरकार को, और उसकी वायुसेना को काउंटर करने के लिए रूस ने उतार दिए हैं अपने दो सबसे घातक हथियार। पहला, रूस ने क्या किया, अपने मिग 29 लड़ाकू विमान उतार दिए। जी हाँ, और इन्होंने तबाही मचानी शुरू कर दी। एक तरीके से जो यूनाइटेड नेशन की समर्थित सरकार थी जिसके खिलाफ रूस लड़ रहा है, उसके जो सैन्य बेस थे उन्हें उड़ाना शुरू कर दिया, तुर्की के सैन्य बेस को उड़ाना शुरू कर दिया। और दूसरा इन्होंने किया क्या कि इन्होंने अपने विमानों को बचाने के लिए, जिससे कि इनका खर्चा कम हो, क्योंकि विमान एक एक की कीमत मिलियंस ऑफ डॉलर्स होती है, उसे बचाने के लिए, और जो दूसरे दुश्मन के विमान जैसे कि तुर्की के जो विमान है उन्हें धराशायी करने के लिए और तुर्की को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाकर इस युद्ध को जल्द से जल्द खत्म करने के लिए अपना सबसे भयंकर और सबसे एडवांस हथियार S four hundred air defence system की तैनाती कर दी है। और इसने तुर्की को एक तरीके से हिलाकर रख दिया है। कहा जा रहा है कि अगले कुछ दिनों में इसकी तैनाती कर दी जाएगी। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आर्टिकल जिसमें बताया गया है कि रूस डिप्लॉय करने जा रहा है S400 को लीबिया के अंदर, क्योंकि ये युद्ध रूस को बहुत ही भारी पड़ रहा था और ये ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा था। लेकिन मिग 29 और दूसरी तरफ S400 मिलकर ये युद्ध कहा जा रहा है कि जल्द ही जल्द ख़त्म कर सकते हैं, क्योंकि ये पूरी तरीके से भारी पड़ेंगे तुर्की पर। और तुर्की को नुकसान इसलिए भी झेलना पड़ेगा क्योंकि उसके खिलाफ सिर्फ रूस नहीं है, उसके खिलाफ लड़ रहा है एक और देश जिसका नाम है फ्रांस और इजिप्ट, और दोनों इस्तेमाल कर रहे हैं राफेल लड़ाकू विमानों को, जिससे कि तुर्की इन सब इतनी बड़ी बड़ी शक्तियों को झेल पाना तुर्की के लिए इस समय संभव नहीं है और तुर्की को पीछे हटना ही पड़ेगा। लेकिन ये कहा जा रहा है कि S400 की तैनाती तुर्की के ताबूत में लीबिया के अंदर ये आखिरी कील साबित होगी। तो फिलहाल तो लीबिया वाले मामले से इतनी ही अपडेट थी, जैसे मुझे इस पर और मिलती जाएंगी न्यूज़ तो मैं आपको बताता चलूँगा। अब आ जाते हैं क्विज टाइम पर। कल मैंने आपसे पूछा था कि गूगल ने चाइना के यूट्यूब चैनल्स को बैन किया है जो चाइना के इन्फ्लुएंस से चलते थे, वो कितने यूट्यूब चैनल्स थे? उसका सही जवाब था 2500। और यकीन मानिए हज़ारों लोगों ने इसके लिए कमेंट किया था और हज़ारों लोगों ने सही जवाब दिए थे, लेकिन मैं कुछ शुरुआती लोगों के नाम दिखा सकता हूँ जिन्होंने सबसे पहले आंसर दिया था, उनके नाम आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और अब आ जाते हैं आज के सवाल पर। तो आज का सवाल ये है कि बशर अल असद की सरकार के खिलाफ सीरिया में कौन से लड़ाके अमेरिका के समर्थन से लड़ रहे थे? उन लड़ाकों का नाम बताना है आपको कमेंट सेक्शन में। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you much watching video.